नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ में आशुतोष तिवारी। वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के निर्देशन के बाद रीवा में पुलिस ने नशे के विरुद्ध कार्यवाही तेज कर दी है। रीवा जिले की बैकुंठपुर पुलिस ने नशे के खिलाफ एक्शन लेते हुए एक और बड़ी कार्यवाही की है। पुलिस की माने तो जामू गांव में मुखबिर की सूचना में दबिश दी गई, जहां घर के पीछे बनी बगिया के अंदर लहलहा रहे नौ नौ फीट के 10 गांजे के पेड़ को पुलिस ने जब्त किया है। दावा यह है कि पेड़ के डालों में करीब बीस हजार रुपए की 6.5 किलो पत्तियां निकली हैं, जिनको जब्ती बनाते हुए एनडीपीएस एक्ट के तहत प्रकरण कायम किया गया है। बैकुंठपुर थाना प्रभारी निरीक्षक राजकुमार मिश्रा के अनुसार गुरुवार की शाम करीब पाँच बजे एक मुखबिर की सूचना पर घर के अंदर गांजे की खेती होने की सटीक सूचना दी गई और ऐसे ही पुलिस ने आल के आला अधिकारियों को पूरे मामले से अवगत कराते हुए आरोपी मंगल प्रजापति पुत्र कोहरू प्रजापति निवासी ग्राम जामू की बगिया में दबिश दी गई, लेकिन पेड़ कहीं दिखाई नहीं दिए। फिर आरोपी को पकड़कर कड़ाई से पूछताछ की गई, तब उसने बताया कि पुरानी बोरी की तिरपाल बनाकर चारों तरफ से ढका है। जब तिरपाल को पकड़ा गया तो अंदर दस पेड़ लहलहा रहे थे। फिर उस पेड़ को कुल्हाड़ी से काटा गया और जहां पौधों की नपाई में नौ नौ फीट के दस गांजे के पेड़ निकले। जब्त गांजे की कीमत बीस हजार रुपये आंकी जा रही है, जिनका वजन छह किलो पाँच सौ ग्राम है। इसके बाद आरोपी मंगल प्रजापति के विरुद्ध आठ बीस एनडीपीएस एक्ट की कार्यवाही की जा रही है।